आज बच्चों हमें तीन टॉपिक पढ़ने हैं CARBOHYDRATE में। पहला टॉपिक हम पढ़ेंगे फ्रक्टोज को glucose में कन्वर्ट करना है। फिर हमें क्या करना है, जो चेन होगी, जो कार्बन चेन होगी CARBOHYDRATE की, उसको क्या करना है, उसकी लेंथनिंग करनी है, मतलब कार्बन चेन को बढ़ाना है। और फिर क्या करना है, तीसरे टॉपिक में चेन शॉर्टनिंग, मतलब चेन को क्या करना है, शॉर्ट करना है। ठीक है, ये किसके अंडर में आएंगे, वो सारा CARBOHYDRATE में। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि कैसे आप जो फ्रक्टोज है उसको किस में चेंज कर सकते हैं, glucose में चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप बनाइए कि जो फ्रक्टोज है वो कैसे बनाई जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है, सी ओ होता है, फिर यहाँ एच, यहाँ ओ एच, फिर यहाँ क्या रहेगा बच्चों, ओ एच, और यहाँ रहेगा एच। ठीक है, फ्रक्टोज की स्ट्रक्चर आपको आती होगी बनानी, आपको याद कर लेनी है कि फ्रक्टोज को कैसे बनाना है। अब आपको क्या करना है बच्चों, रिडक्शन करनी है। क्या करना है, रिडक्शन, क्योंकि आप इसको, ये जो सीओ ग्रुप है इसको यहाँ से हटाना है, क्योंकि ऐसा glucose में कुछ होता नहीं है। ठीक है, तो आप साफ साफ क्या कर दीजिए, रिडक्शन, और किसकी प्रेजेंस में करेंगे, एन ए एच जी। ठीक है, और एच तो होंगे ही। ठीक है, पॉजिटिव। अब देखो आप क्या करोगे, आपको यहाँ पे ये है C H two O H, ये एज it is रहेगा, पर जो सी ओ है बच्चों वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वो सी एच ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, और सब कुछ एज it is रहेगा जैसा था, यहाँ पे एच रहेगा, यहाँ पे ओ एच, ठीक है, यहाँ ओ एच और यहाँ ओ एच और यहाँ C H two O H. इतनी बात सबको समझ में आ गई। अब आपको क्या करना है बच्चों, ऑक्सीडेशन करनी है। क्या करनी है, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में क्या करना पड़ेगा, एक मतलब आपको पूरी, एक तो आप कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन करना, एक माइल्ड ऑक्सीडेशन, मतलब कि हल्की फुल्की ऑक्सीडेशन आपको करनी है। ठीक है, ताकि सिर्फ ये वाला एक ग्रुप जो है उसकी ऑक्सीडेशन हो, सारे ग्रुप की ऑक्सीडेशन ना हो जाए। ठीक है, तो ये वाला जो होगा सी एच टू ओ एच, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट। किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक में। और ये कैसे है, ये तो एज it is है, सी एच ओ एच और सब कुछ जैसे है वो आप बना दीजिए। ये आपने क्या किया है, ऑक्सीडेशन करके और एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में आपने ये किया है। ठीक है, ये एच आप लगा लेना, मैंने यहाँ भी नहीं लगाए थे तो आपको पता होना चाहिए। अब आपको क्या करना है, ध्यान से समझना। अब आपको हीट करना है, ये जो प्रोडक्ट आपके पास आया है बच्चों, इसको आपको क्या करना है, आपको इसको हीट करना है। तो यहाँ से पानी बाहर निकलता है। अब कैसे निकलता है उसको ध्यान से सुनिएगा कि पानी आप कैसे बाहर निकालने वाले हैं।
आप एक तो आप सिक्स मेंबर रिंग पता है, एक फाइव मेंबर रिंग पता है, तो मोस्टली वैसे आपको पता होगा कि जो फाइव मेंबर रिंग है वो स्टेबल होती है कंपैरिजन टू सिक्स। कंडीशन होती है सिक्स मेंबर रिंग के लिए कि कब कब सिक्स मेंबर रिंग स्टेबल होगी। तो अब देखो यहाँ से और यहाँ पे क्या बन जाता है, यहाँ से पानी बाहर निकलेगा, ठीक है, और लैक्टोन बन जाता है। क्या बन जाता है, लैक्टोन बन जाता है, क्योंकि आप ऐसे बनाते हैं, ठीक है। ये कार्बोक्सिलिक है, यहाँ OH होगा और ये सारे कार्बन छोड़ के मैंने ये कौन ये वाला कार्बन हमने लिया है जो यहाँ पे OH लगा हुआ है, ठीक है। ये क्या है यहाँ पे OH, तो यहाँ से आपको क्या बाहर निकाल देना है, H2O। तो आपको कैसी बॉन्डिंग दिखानी पड़ेगी बच्चों, आपको दिखाना पड़ेगा कि ये जो कौन सा है, C ऊपर O लगाना है और ये जो एक ऑक्सीजन जो है उसको लैक्टोन के रूप में ऐसे दिखा देना है इस कार्बन के साथ, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। और सब कुछ ऐसे बना देना, ये सी एच ओ एच यहीं बनेगा, फिर यहाँ पे एच ओ एच यहीं बनेगा, ठीक है। फिर नीचे एक और पता है आपको ओ एच, और यहाँ पे एच है और नीचे C H two O H है। इतनी बात समझ में आ गई। फिर आपको सिर्फ क्या करना है, रिडक्शन करनी है। क्या करनी है, रिडक्शन करनी है। अब एक बार इसको स्ट्रक्चर को अच्छे से बना देते हैं। अब देखना ये बना क्या है, यहाँ पे क्या है बच्चों, सी ओ है, फिर यहाँ क्या है, ये सी एच ओ एच है, है ना, और लैक्टोन का जो क्या है बच्चों, ऑक्सीजन, वो यहाँ से बाहर निकला हुआ है, ठीक है, उसको यहाँ बनाओ। और फिर यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे एक और सी एच ओ एच आएगा, है ना, और इस वाले कार्बन से बॉन्ड बना हुआ है यहाँ पे, है ना। और नीचे क्या हो जाएगा, नीचे एक और बनाइए सी एच ओ एच, क्योंकि कार्बन छः है ना, और नीचे है सी एच टू ओ एच, है ना। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसकी रिडक्शन करनी है एन ए एच जी की प्रेजेंस में ही, ठीक है, और यहाँ एच टू है। और फिर यहाँ बन क्या जाएगा बच्चों, देखो क्या करना है आपको, सिंपल ध्यान से समझना कि इधर भी एक एच डाल दो और इधर भी एक एच डाल दो, तो अब क्या बन जाएगा, ध्यान से समझो। ऊपर तो बन जाएगा ये अपना C H O aldehyde group, क्योंकि सी ओ है ना, तो यहाँ तो बन जाएगा एल्डिहाइड, ऊपर हो जाएगा ये क्या, यहाँ पे ओ एच, इधर एच, और यहाँ आ जाएगा एच ओ एच, मतलब जो glucose बन गया है यहाँ पे, ठीक है। समझ में आ गई आपको बात। तो पहले स्टेप में भी आपको क्या करना था बच्चों, रिडक्शन करनी थी। पहले स्टेप में क्या करनी थी, रिडक्शन, फिर आपने की ऑक्सीडेशन, फिर आपने हीट किया है और लैक्टोन बन गया था, और फिर, फिर से आपने रिडक्शन कर दी, तो आपको क्या मिल गया है वहाँ पे, glucose मिल गया है।
नेक्स्ट हमें करना है बच्चों किलानी फिस्चर सिंथेसिस। क्या करनी है? किलानी फिस्चर सिंथेसिस। वहाँ पे आप क्या करने वाले हैं कि जो पेंटोज शुगर होगी उसको हेक्सोज शुगर में कन्वर्ट करेंगे, मतलब कि आप चेन लेंथनिंग करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? चेन लेंथनिंग। और नाम क्या है इस प्रोसेस का? इस प्रोसेस का है किलानी, ठीक है, और फिस्चर सिंथेसिस। साइंटिस्ट ही हैं ये दोनों ही, फिस्चर आपने सुना होगा बहुत बार, ठीक है। तो ये हम कर रहे हैं किलानी फिस्चर सिंथेसिस। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे क्या ले लीजिए, क्योंकि आपको चेन को क्या करना है, बढ़ाना है, तो आप पहले ऐसी शुगर ले लीजिए जिसमें पाँच कार्बन है। कैसे कार्बन है? पाँच। तो ऊपर आप रखिए सी एच ओ, यहाँ आप लिख दीजिए बच्चों ओ एच, यहाँ एच, ठीक है। आपकी मर्जी है, आपको जैसे लेना है आप वैसे ले लीजिए आप, क्योंकि अगर आप glucose में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इधर आपको क्या रखना पड़ेगा, इधर H रखना पड़ेगा और यहाँ रख देंगे OH, ठीक है। तब मैंने glucose और फ्रक्टोज पढ़ा है तो मैंने बताया था कि इसका इम्पोर्टेंस क्या है। तो यहाँ जाएगा OH और यहाँ आएगा बच्चों H, और फिर से मतलब आपको कोई भी आप शुगर ले सकते हैं जो आपका मन करे, वैसे तो आप कोई भी ले ले, पर हम कोशिश क्या कर रहे हैं, हम glucose को बना लें, क्योंकि कई बार यही पूछ लिया जाता है कि आपको क्या बनानी है, glucose बनानी है, ठीक है। अब ये क्या है, इस शुगर को हम बोलते हैं अरबिनोज। क्या बोलते हैं? अरबिनोज, ये शुगर इसका नाम है। हम सारी करेंगे जितनी पॉसिबल हो सकती है ना शुगर, अगले लेक्चर में हम वही करेंगे, कीटोन वाली भी और glucose वाली भी। नाम क्या है इसका, बोलो, अरबिनोज, ठीक है। अब देखो, अब आपको क्या करना है, इसकी एच सी एन के साथ रिएक्शन करनी है। किसके साथ? एच सी एन के साथ रिएक्शन करनी है। अब एच सी एन के इसके इस चीज़ को देख लीजिए बस, ठीक है। एल्डिहाइड का क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड ऐसे होता है और यहाँ एच होता है, और एच सी एन कैसे ब्रेक डाउन होगा, H positive C N negative, और कार्बोनिल रिएक्शन ऐसे शो करता है कि ओ पे आ जाएगा नेगेटिव, कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव। तो ये सी एन नेगेटिव तो आ जाएगा कार्बन पे, ओ नेगेटिव पे आ जाएगा बच्चों एच, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन गया ऑल ओवर, तो यहाँ बन गया है कि कार्बन पे एक सी एन अटैच हो गया है, ठीक है। कार्बन पे क्या हो गया बच्चों, यहाँ सी एन अटैच हो गया है, और एक क्या अटैच हो गया बच्चों, ओ एच, और एच तो था ही, एच तो क्या था बच्चों, यहाँ पे प्रेजेंट पहले से ही था। अब जो स्ट्रक्चर नीचे थी, जो प्रेजेंट थी, वो एज it is बना दीजिए, ठीक है ना। ये सारी स्ट्रक्चर, ये पूरी की पूरी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट यहाँ पे पानी के साथ रिएक्शन करनी है। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि तब भी आप सी एन की हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तो वो कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट हो जाता है। तब भी आप सी एन की क्या एसिडिक हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कार्बोक्सिलिक में। मतलब ये चीज़, ये जो चीज़ है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, कार्बोक्सिलिक में। तो आप इस चीज़ को ऊपर भी दिखा सकते थे कि ये कार्बन है और इधर सी एन है और सी एन कन्वर्ट हो गया है कार्बोक्सिलिक में। तो इधर रख लीजिए ओ एच और इधर रखिए बच्चों एच, क्योंकि ये चीज़ तो है ही, और मैंने ये सी एन को ऊपर रख दिया, बस इतना ही काम किया और उसकी हाइड्रोलिसिस कर दी है, जो कि किसमें कन्वर्ट हो गया बच्चों, किसमें, कार्बोक्सिलिक में। और जो सारी चीज़ें थी वो एज it is है, ठीक है ना। अब देखो नेक्स्ट देखो, अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल हीट करनी है। क्या करनी है, हीट करनी है। जैसे अभी पहले लैक्टोन बनाया था ना हमने पीछे वाली रिएक्शन में, एग्जैक्टली वैसे ही करना है, एग्जैक्टली वैसे ही करना है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या था, इधर था बच्चों H और इधर था OH, यहाँ क्या है OH, इधर H, यहाँ OH और यहाँ H। कितने कार्बन हो गए हैं देखो, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। अब आपको यहाँ से इसकी और इसकी बॉन्डिंग करनी है, इस वाले की, इस वाले की, और यहाँ से पानी बाहर निकाल देना है जैसे पिछली बार आपने निकाला था। क्या बन जाएगा, लैक्टोन बन जाएगा। और लैक्टोन कैसा मिलेगा आपको, ये सी ऊपर क्या आ जाएगा बच्चों ओ, और ये ऑक्सीजन यहाँ पे रहेगा, और जैसा है उसको ऐसे ही बनाओ, इस वाले कार्बन को बनाओ, ये आ जाएगा OH और यहाँ आएगा H, ये H है, यहाँ OH, और इसकी बॉन्डिंग बन गई है। यहाँ H को रख दो और यहाँ क्या बन जाएगा OH, और यहाँ H और यहाँ रह जाएगा बच्चों CH2OH। अब आपको बताओ सिंपल क्या करना, रिडक्शन करना है किसके साथ, NaHg के साथ, ठीक है, किसके साथ, Na और Hg और H2 तो होगा ही। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, एक आपको यहाँ H देना है, एक यहाँ पे, तो यहाँ एल्डिहाइड ग्रुप, अब glucose बन जाएगा यहाँ पे। एग्जैक्टली क्या बन जाएगा, glucose की आपको स्ट्रक्चर याद हो गई होगी, तो यहाँ क्या तैयार हो गया है, glucose. यहाँ पे भी सिंपल क्या था, आपको साइनोहाइड्रिन बनाना था, फिर उसकी हाइड्रोलिसिस कर देनी है, हीट कर दो, लैक्टोन बन जाएगा और NaHg के साथ रिएक्शन करनी है। क्या कोई बड़ी बात थी? नहीं थी ना, बहुत अच्छे। अब हमें एक प्रोसेस है, जैसे नाम आपने याद किया है लेंथनिंग वाला अभी, अब आपको डिग्रेडेशन करनी है, चेन की लेंथ कम करनी है, जिसको रफ डिग्रेडेशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, रफ डिग्रेडेशन। बहुत आसान है, ठीक है, तो याद करने में तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप तभी एक बार ही लिख के और उसको याद कर लेंगे। आप क्या बना लीजिए बच्चों, आपको क्या करना है, डिग्रेड करना है। डिग्रेड करना है मतलब छोटा करना है। तो आप पहले glucose बना लीजिए। क्या बना लीजिए, glucose. glucose कैसे बनाते हैं, यहाँ एल्डिहाइड होता है बच्चों, यहाँ इस साइड OH, इधर H, और यहाँ H होता है, यहाँ OH, और सारे अब इस साइड रहेंगे, ठीक है। और नीचे क्या हो जाता है, CH2OH। जहाँ इस, इस साइड में कुछ ना लगाऊं समझ जाना यहाँ H है। अब आपको इसमें क्या डालना है, Br2 और H2। क्या डालना है, Br2 और H2O। ये क्यों डाला गया है, क्योंकि Br2 किसकी ऑक्सीडेशन कर देता है बच्चों, सिर्फ इसकी, एल्डिहाइड की, और वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक में। किसमें, कार्बोक्सिलिक में। और सब कुछ ऐसे ही बना दीजिए भाई, यहाँ आ जाएगा OH, यहाँ H, ठीक है, और एग्जैक्टली जैसा है वैसा बना दो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हम कौन सा क्या कर रहे हैं, प्रोसेस का नाम क्या है, रफ डिग्रेडेशन। कई बार नाम से ही पूछ लिया जाता है। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको इसमें देखो, आप एक सिंपल सा काम कर सकते हैं, आप यहाँ से जो CO2 है मतलब डी कार्बोक्सिलेशन कर सकते हैं, CO2 को बाहर निकाल दीजिए जैसे तैसे करके, जो भी आप कर सकें। आपको क्या करना है, यहाँ से CO2 को बाहर निकालना है, ठीक है। वैसे तो आपके पास एक सिंपल स्टेप है कि आप यहाँ पे NaOH पर कोई और दिक्कत नहीं आनी चाहिए, कैल्शियम कार्बोनेट के साथ कर दें, ठीक है, या सिंपल पहले आप NaOH ना लेकर के सिंपल क्या कर दें, कैल्शियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शन कर दें, ठीक है। किसके साथ कर दें, कैल्शियम कार्बोनेट के साथ। और मैंने वैसे बता ही दिया डीकार्बोक्सिलेशन कैसे करते हैं, NaOH और CaO, ठीक है, इन दोनों का यूज़ करके। तो यहाँ क्या बन जाएगा, सिर्फ ऊपर वाले की दिखा रहे हैं कि यहाँ पे आ जाएगा CO और ये Ca2 positive, ठीक है, क्योंकि कैल्शियम ऐसे ही करता है ना, क्योंकि उसकी दो वैलेंसी होती है, तो ऑल ओवर मतलब आपको दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे, क्योंकि उसकी आपको वैलेंसी सेटिस्फाई तो करानी है ना, ओ नेगेटिव, ठीक है। अब क्योंकि ऐसे टूटेगा CO नेगेटिव और H पॉजिटिव, इसी वजह से ऐसा किया गया है। अब आपको यहाँ पे एक रिएजेंट लेना है जिसको हम बोलते हैं फेंटोन रिएजेंट। क्या बोलते हैं बच्चों, फेंटोन रिएजेंट। होता क्या है अब वो देखो, वो होता है बच्चों H2O2 मतलब हाइड्रोजन पर ऑक्साइड और Fe3 पॉजिटिव. क्या होता है बच्चों, नाम बोलो इसका, फेंटोन रिएजेंट। तो कई बार यही पूछा जाता है कि रफ डिग्रेडेशन में कौन सा रिएजेंट होता है और उसका आपको क्या बनाना बताना है बच्चों, फॉर्मूला बताना है, ठीक है। तो जैसे ही आप ये मतलब इसके साथ रिएक्शन करते हैं तो होता क्या है कि ये जो CO2 है वो तो यहाँ से बाहर चला जाता है, जो CO2 वाला पार्ट है बच्चों वो यहाँ से निकल जाएगा और ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, ये यहाँ से, क्योंकि एक कार्बन कम हो गया, CO2 जैसे ही बाहर जाएगी क्योंकि इसका कार्बन यही हमने कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट किया था, इसी का जैसे ही ये CO2 की फॉर्म में बाहर निकलेगा तो एक कार्बन कम हो गया, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट हमें मिलता है वो क्या बन जाता है वो देखो। यहाँ पे एक कार्बन कम हो गया तो जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा सी एच ओ, और ये कब डालने के बाद आया है फेंटोन रिएजेंट, और यहाँ ओ एच, यहाँ एच, फिर यहाँ ओ एच और यहाँ एच बच्चों, और नीचे क्या बच जाएगा आपके पास C H two O H. ठीक है, बात समझ में आ गई।